Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज का ये वीडियो जो हमारा है ये क्लीनअप पे है। क्लीनअप की थ्योरी यहाँ पे हम नोट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, क्लीनअप जो है कितना इंपॉर्टेंट होता है, आज हम इसके बारे में यहाँ पे जानेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पे क्लीनअप हेडिंग डाल लेते हैं, क्लीनअप। अब यहाँ पे क्लीनअप क्या है? चेहरे पर निखार लाने और सफाई करने का एक साधन है। अभी हम आगे जानेंगे कि क्लीनअप के कितने फ़ायदे होते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम हेडिंग डालते हैं ज़रूरी सामान यानी रिक्वायरिंग मटेरियल। तो क्या-क्या सामान लगने वाला है हमारा इसमें क्लीनअप में। आप कोई भी काम करने से पहले अपनी एक ट्रॉली बना लें यानी ट्रे बना लें। सारा सामान आप एक जगह इकट्ठा कर लें ताकि आपको काम करने में प्रॉब्लम ना हो। तो हमारे पास हमको सामान क्या चाहिए, नंबर एक पे है Cleansing मिल्क या क्लिंजर, दूसरा है scrub, black heads stick, face pack, toner, moisturiser, towel, facial band है, ये ईयर बड बैंड नहीं है, फेशियल बैंड यहाँ पे रहेगा। ये देखिए यहाँ पे हमने फेशियल बैंड लिखना है, फेशियल, देखिए तो ये फेशियल बैंड रहेगा। तो इतना सामान हमको अपने पास रखना है और एक आपको बाउल भी लेना है। अब यहाँ पे क्लीनअप से चेहरे की गंदगी निकलती है, देखते हैं इसे करना कैसे है आगे। अब देखिए सबसे पहले चेहरे को नॉर्मल पानी से धोकर तौलिए से साफ कर लें और उसे सुखा लें। Cleansing मिल्क से दो मिनट मसाज करें, फिर कॉटन से पोंछ दें। क्लाइंट के स्किन के अकॉर्डिंग स्क्रब करें, यानी जब भी आपके पास जो क्लाइंट आता है आप उसका जो भी काम कर रहे हो, चाहे आप आईब्रो कर रहे हो या आप चाहे ब्लीच कर रहे हो, फेशियल कर रहे हो, क्लीनअप कर रहे हो, कुछ भी करने से पहले पहले आपको क्लाइंट की स्किन को देखना होता है कि इसकी क्लाइंट की स्किन किस टाइप की है, उसी के अकॉर्डिंग आपको काम शुरू करना है। तो क्लाइंट के स्किन के अकॉर्डिंग स्क्रब करें, यानी जब आप करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि स्किन के अकॉर्डिंग कौन सा स्क्रब लेना होता है। अब अगला नंबर है, स्क्रब के बाद स्टीम ज़रूर दें, इसके बिना चेहरे पर ग्लो नहीं आएगा। मतलब है कि भाप देना है। आप जब भी स्क्रब करें तो फेस पे भाप देंगे तो इससे अच्छे से ग्लो आएगा, क्योंकि जब आप स्क्रब करने के बाद फेस को स्टीम देते हैं तो हमारे जो रो, रोम छिद्र हैं ओपन हो जाते हैं। इसकी वजह से जो है इसमें अच्छे से क्रीम एब्जॉर्ब होती है, मसाज अच्छे से हो जाता है। तो हमें यहाँ पे स्टीम देना ज़रूरी, इससे अच्छे से ग्लो आता है। स्टीमर में लवेंडर ऑयल की कुछ बूंदें डालकर स्टीम कर लें।
यानी जब आप स्टीमर में पानी को गर्म कर रहे हैं तो आप उसमें कुछ बूंदें लेवेंडर ऑयल की डाल दें, या फिर आप आलमंड ऑयल भी डाल सकते हैं, लेमन की कुछ ड्रॉप्स डाल सकते हैं। आप अपने स्किन के अकॉर्डिंग उसमें कुछ मिला लें पानी में, तो आप उसे स्टीम दें तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। ब्लैक हेड्स, ब्लैक और वाइट हेड्स निकालें। अब चेहरे पर फेस पैक लगा दें, दस मिनट बाद छुड़ा दें। Toning करना है फेस पैक छुड़ाने के बाद। अब टोनर को डैप करके फेस पर लगाना है और सूखने तक छोड़ देना है। अंत में मॉइस्चराइजर लगा दें। स्क्रब आपको लेना है, अगर आप फ्रूट का क्लीनअप कर रहे हैं तो एप्रीकाट का स्क्रब सबसे अच्छा होता है, और नहीं तो आप अपने किट से, किसी भी किट से आप इसको कर सकते हैं, जैसा आप आपका क्लाइंट चाहे या जैसी आपके क्लाइंट की नीड हो। अब यहाँ पे नोट करते हैं क्लीनअप से फ़ायदे, यानी क्लीनअप करवाने से क्या क्या फ़ायदे होते हैं। इससे रिंकल और दाग धब्बे ख़त्म हो जाते हैं। रिंकल मीन्स होता है झुर्रियाँ, जो लाइनिंग पड़ जाती है स्किन पे, और दाग धब्बे आपको पता ही है। दूसरा है इसमें, इससे ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है। जब आप मसाज करते हैं तो आपका जो ब्लड होता है मूवमेंट करता है, तो उससे आपका स्किन ग्लो करता है, सर्कुलेशन अच्छा होता है। तीसरा है स्किन पोर्स खुल जाते हैं और क्लीन हो जाते हैं, स्किन यंग दिखती है, डेड स्किन धूल मिट्टी सब हट जाती है। यानी क्लीनअप करने से आपको इतने सारे फ़ायदे होते हैं। क्लीनअप बहुत अच्छा होता है, हर एक को करवाना चाहिए क्लीनअप। अब देखिए क्लीनअप, क्लीनअप में ज़्यादातर क्रीम अवॉइड करेंगे, किसी भी क्लींजर या क्लींजिंग मिल्क से क्लीन करेंगे। पिंपल्स स्किन के लिए पपाया या फ्रूट क्रीम का इस्तेमाल करना है, टोनर के साथ करना है। यानी जब आप पपाया फ्रूट क्रीम का मसाज कर रहे हैं इस पे पिंपल्स वाली स्किन पे, हमने आ, इस, इस इधर बताया कि आपको क्लीनअप में क्रीम अवॉइड करना होता है, लेकिन अगर आप ये पिंपल्स वाली स्किन पे कर रहे हैं तो टोनर के साथ आप फ्रूट या पपाया क्रीम लेके कर सकते हैं। और क्लींजर की जगह एस्ट्रिजेंट यूज कर, करना है। अगर ज़्यादा ऑयली स्किन है, उस पर पिंपल्स हुए हैं, उस पर आप क्लीनअप कर रहे हैं तो आपको क्लीन टोनर या क्लींजर की जगह पर एस्ट्रिजेंट यूज करना है। ऑयली और पिंपल स्किन पर फ्रूट फेशियल में ऑरेंज जेल या एलोवेरा जेल यूज करें। यानी ये इसमें ये बताया गया है कि जब आपके पास क्लाइंट आए जिसकी स्किन पर पिंपल्स हो, वो ऑयली स्किन वाले हो, तो आप अगर क्रीम से मसाज कर रहे हैं तो आप उसके साथ फ्रूट ऑरेंज जेल या एलोवेरा जेल यूज कर सकते हैं, दूसरा जेल अवॉइड करेंगे।
इसका ये मतलब है, जैसे आप अगर ठंडी में क्लीनअप कर रहे हैं तो आप ठंडी में क्रीम यूज करें क्लीनअप में, और अगर आप गर्मी में कर रहे हैं तो आप उसकी जगह पे जेल यूज करें। क्लीनअप में आप स्क्रब जेल पैक भी यूज कर सकते हैं, स्क्रब क्रीम पैक भी यूज कर सकते हैं, जैसे आपका सीजन हो और जैसे आपका क्लाइंट का स्किन टाइप हो, आप उसी के अकॉर्डिंग इस पर जेल या क्रीम को यूज कर सकते हैं। अब देखिए, पहले स्क्रब करेंगे। यदि पिंपल वाली स्किन हो, इसको देखिए हमने आपको करना बताया है, जो ये एक क्लीनअप होता है, क्लीनअप हम कितनी तरह से कर सकते हैं, तो इसके लिए हमने यहाँ पे बताया है। पहले स्क्रब करेंगे। यदि पिंपल वाली स्किन हो या डार्क सर्कल हो तो हॉट टॉवेल या स्टीमर से स्टीम देंगे। नॉर्मल या ड्राई स्किन पर कोल्ड वाटर से स्टीम देंगे। स्क्रब के बाद ब्लैक हेड्स निकालें, टोनर लगाने के बाद एक मिनट रुकें, जेल लगाएं। ऑरेंज या एलोवेरा जेल, जेल के साथ जितना पानी स्किन में डालेंगे उतना ही शाइन करेगी। फेस पैक लगाएं, फिर मॉइस्चराइजर लगाएं। तो हमने आपको दो तरीके से क्लीनअप बताया है। ये क्लीनअप हमारा ये है और एक क्लीनअप ये है। जब आपकी स्किन डल हो, प्रॉब्लम वाली हो, तो आप इस तरह की के क्लीनअप को करेंगे, और आपकी स्किन एकदम अच्छी है, प्रॉपर है, तो आप ये वाला क्लीनअप करेंगे। तो हमने आपको दो तरीका क्लीनअप बता दिया है। तो हमारा यहाँ पे किट का क्लीनअप था। आगे हम डिटेन क्लीनअप के बारे में जानेंगे। तो फ्रेंड्स, आई होप कि आपको वीडियो पसंद आ रहा है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और हाँ, आप किस टॉपिक पे वीडियो को देखना चाहते हैं कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि अभी हमारी थ्योरी चल रही है। अगर आप इस बीच में कोई और वीडियो देखना चाहते हैं तो आप कमेंट करिएगा, हम उस टॉपिक पे वीडियो ज़रूर लाएंगे। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन मिलती रहे।